नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पंचायत चुनाव की जल्द होगी घोषणा, मंत्री आलमगीर। Jharkhand के ग्रामीण विकास सह पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने जल्द पंचायत चुनाव होने की बात कही है। पूरे राज्य में मतदाता सूची प्रकाशन की तैयारी अंतिम चरण में है। मंत्री ने कहा कि पंचायत चुनाव में विलंब से विकास कार्य में कोई रुकावट नहीं आया है। गांव-गांव में विकास कार्य लगातार जारी है। कांग्रेस के एक दिवसीय जन सुनवाई कार्यक्रम में भाग लेने हजारीबाग आए संसदीय कार्य, ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने पत्रकारों से कहा कि भाषा विवाद भाजपा सरकार की देन है। झामुमो कांग्रेस राजद गठबंधन की सरकार इस विवाद को दूर करेगी। बारिश व ओलावृष्टि को लेकर येलो अलर्ट जारी। Jharkhand में आज मौसम में बदलाव दिखेगा। मौसम विभाग की माने तो गुरुवार रात से ही आसमान में बादल छाए हैं और हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो रही है। चार फरवरी को पूरे राज्य में बारिश के आसार हैं। कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है, ओलावृष्टि भी हो सकती है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं पाँच फरवरी से मौसम शुष्क रहेगा। राजस्थान में बन रहे पश्चिमी विक्षोभ का असर गुरुवार से Jharkhand में दिखा। पारा शिक्षकों के बढ़े हुए मानदेय के लिए बजट में होगा राशि। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने विभागीय पदाधिकारियों को आगामी बजट में पारा शिक्षकों के बढ़े हुए मानदेय के लिए आवश्यक राशि का प्राविधान करने का निर्देश दिए हैं। उन्होंने बुधवार को विभाग के पदाधिकारियों के साथ बैठक में कहा कि पारा शिक्षकों को समय पर मानदेय देने में राशि की कमी नहीं होनी चाहिए। मंत्री जगरनाथ महतो ने चालू वित्त वर्ष में बजट राशि के खर्च की स्थिति की समीक्षा भी की। इसमें यह बात सामने आई कि अभी तक मात्र सड़सठ प्रतिशत राशि खर्च हो पाई है। इस पर मंत्री ने कहा कि हमें शत प्रतिशत राशि खर्च करने का प्रयास करना चाहिए। Jharkhand के नवनियुक्त लोकपाल की ट्रेनिंग। मनरेगा के अंतर्गत नवनियुक्त लोकपाल के कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला का शुभारंभ करते हुए Jharkhand की मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कहा कि सभी लोकपालों को भारत सरकार द्वारा जारी निर्देश के अनुसार अपने दायित्वों का निर्वहन करना है। लोकपाल योजना में पारदर्शिता बढ़ाने वाली संस्था है। अपने उत्कृष्ट दायित्व निर्वहन से रोल मॉडल बने। आपको बता दें कि Ranchi के ग्रामीण विकास संस्थान में आयोजित पाँच दिवसीय कार्यशाला में उन्नीस जिलों के लोकपालों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। Jharkhand कांग्रेस कोऑर्डिनेटर कमेटी के गठन को मंजूरी। Jharkhand कांग्रेस कोऑर्डिनेटर कमेटी के गठन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे को कोऑर्डिनेटर कमेटी का चेयरमैन जबकि उमंग सिंघार को को चेयरमैन बनाया गया है। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर संयोजक बनाए गए हैं। हाल के दिनों में कांग्रेस में घर वापसी किए प्रदीप बलमुचू व सुखदेव भगत को भी इस कमेटी में जगह दी गई है।
आदिवासी समुदाय के पवित्र स्थल ककडोलता में उमड़ी भीड़। गुमला जिला अंतर्गत डुमरी प्रखंड के सिरा सीता नाले उर्फ ककडोलता आदिवासी का उत्पत्ति स्थल माना जाता है। यह धार्मिक स्थल प्रखंड के आकाशी पंचायत में अवस्थित है। यहाँ तीन फरवरी को सामूहिक रूप से धार्मिक पूजा अर्चना सह मेला का आयोजन होता है, लेकिन इस बार भी कोरोना संक्रमण के कारण मेले के आयोजन पर रोक है। इसी कारण दिन भी यहाँ सिर्फ पूजा अर्चना संपन्न हुआ। इस मौके पर नेपाल के अलावा असम, बंगाल, छत्तीसगढ़ समेत Jharkhand के विभिन्न क्षेत्रों के धर्म अगुआ शामिल हुए। हालांकि कोरोना संक्रमण का असर यहाँ काफ़ी देखने को मिला। रघुवर दास की टी शर्ट ट्रॉफी घोटाला की जांच करेगी एसीबी। राज्य में वर्ष 2016 में 13 नवंबर से 15 नवंबर के बीच हुए Jharkhand राज्य स्थापना दिवस समारोह में ट्रॉफी, टी शर्ट, गीत संगीत व साज सज्जा घोटाले के मामले का अनुसंधान Jharkhand पुलिस का भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो करेगा। बुधवार को मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने इस अनुसंधान के लिए मंजूरी दे दी है। घोटाले की शिकायत विधायक सरजू राय ने एसीबी से की थी। जून 2021 में विधायक सरजू राय की शिकायत पर एसीबी ने राज्य सरकार से अनुसंधान के लिए अनुमति मांगी थी, जिस पर विचार के बाद मुख्यमंत्री ने अनुसंधान की अनुमति दे दी है। जेएसएससी ने डिप्लोमा स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में बारह सौ उनचास पदों पर भर्ती निकाली। कनीय अभियंता के पदों पर नियुक्ति के लिए तैयारी कर रहे डिप्लोमा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। अब विभिन्न विभागों में कनीय अभियंताओं के होने वाली नियुक्ति में पदों की संख्या बढ़ा दी गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित होने वाली Jharkhand डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में पहले दो सौ पचासी पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था, जो अब इसमें एक हज़ार चार पद बढ़ गए हैं। इससे अब कुल बारह सौ नवासी पदों पर नियुक्ति के लिए यह प्रतियोगिता परीक्षा आयोजन की जाएगी। प्रशिक्षित विशेष शिक्षक संघ ने शिक्षा मंत्री को दिया धन्यवाद। प्रशिक्षित विशेष शिक्षक संघ और नवनियुक्त रिसोर्स शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल ने गुरुवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मुलाकात की और उन्हें धन्यवाद दिया। प्रशिक्षित विशेष शिक्षक संघ के सचिव पावेल कुमार ने बताया कि सभी प्रखंड में प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति के लिए शिक्षा मंत्री को संघ की ओर से धन्यवाद दिया गया। साथ ही विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा और उनके जीवन को बेहतर बनाने में योगदान देने की बात कही। उन्होंने बताया कि शिक्षा मंत्री ने शिक्षकों को विशेष आवश्यकता वाले बच्चों पर विशेष ध्यान की बात कही और कहा कि उन्हें समाज की मुख्य धारा से जोड़ने में आप सबों का योगदान होना चाहिए। Jharkhand में कोरोना के 523 नए केस मिले हैं, जबकि एक हज़ार छियालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या बत्तीस सौ उनसठ है। भारत में एक लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ उनचास नए केस मिले हैं, जबकि दो लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ सैंतालीस मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौदह लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ अस्सी है।
खूंटी में पुलिस से मुठभेड़ के बाद भाग निकला दिनेश गोप। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप अपने दस्ते के साथ पुलिस फोर्स के हाथों एक बार फिर बच निकला है। गुरुवार की सुबह सवा छः बजे खूंटी जिले से सटे पश्चिमी सिंहभूम के गुदड़ी थाना क्षेत्र अंतर्गत सिदमा गांव के जंगली इलाकों में पुलिस और पीएलएफआई के बीच भीषण मुठभेड़ हुई। दोनों ओर से घंटे भर से ज़्यादा समय तक गोलियां चली। पुलिस की ओर से लगभग 40 से 50 राउंड और पीएलएफआई की ओर से लगभग 110 से 120 राउंड गोलियां चलाई गई। पीएलएफआई के दस्ते में दिनेश गोप, मार्टिन केरकेटा और तिकेश्वर गोप समेत अन्य बड़े उग्रवादी थे। मुठभेड़ में पुलिस को भारी पड़ता देख दिनेश गोप समेत सभी उग्रवादी जंगल और पहाड़ों का फायदा उठाकर भागने में सफल रहे। Jharkhand में वैक्सीन घोटाला, चालीस हजार डोज का नहीं मिला हिसाब। आपने चारा घोटाला, अलकतरा घोटाला, टू जी घोटाला, टॉपर घोटाला समेत अन्य कई घोटाले से संबंधित खबर सुनी होगी, लेकिन Jharkhand में अब नया घोटाला सामने आया है। दरअसल कोरोना संकट से जूझ रहे इस दौर में यह घोटाला कोरोना वैक्सीन से जुड़ा है। Jharkhand इस बार कोरोना वैक्सीन को डोज में घोटाले और गड़बड़ी का खेल सामने आया है। दरअसल Jharkhand के धनबाद जिले में कोरोना वैक्सीन की चालीस हजार डोज का हिसाब नहीं मिल रहा है। कोविशील्ड और कोवैक्सीन डोज के चालीस हजार डोज कहाँ गए, किसको दिए गए, इसको लेकर सवाल उठ रहे हैं। जेपी सेंट्रल जेल के अंदर मोबाइल ले जाते कक्षपाल गिरफ्तार। हजारीबाग के लोकनायक जयप्रकाश नारायण केंद्रीय कारा में गुरुवार की सुबह भूतपूर्व सैनिक कक्षपाल शत्रुघ्न ठाकुर को जेल के अंदर मोबाइल ले जाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। कक्षपाल शत्रुघ्न जेल में ड्यूटी के लिए जा रहा था। इसी दौरान उसकी जांच पड़ताल की गई तो उसके पास से दो मोबाइल फोन निकला। इस मामले में जेल अधीक्षक कुमार चंद्रशेखर ने कक्षपाल के खिलाफ कार्रवाई की बात कही है। पंद्रह फरवरी बाद Ranchi, चतरा, सरायकेला, देवघर, बोकारो में भी खुल सकते हैं पहली कक्षा से स्कूल। Jharkhand में पंद्रह फरवरी के बाद उन सात जिलों में भी पहली से आठवीं तक के लिए स्कूल खुल सकते हैं, जहां फिलहाल कक्षा नौ से बारह के लिए ही स्कूल खोलने की अनुमति मिली है। इन सात जिलों में से पाँच जिलों में संक्रमण दर अब पाँच प्रतिशत से भी कम हो गई है। साथ ही यहाँ एक्टिव केस की संख्या में भी काफ़ी कमी आई है। इसमें Ranchi, चतरा, सरायकेला, खरसावां, देवघर तथा बोकारो शामिल है। सिर्फ सिमडेगा और पूर्वी सिंहभूम में ही यह दर पाँच प्रतिशत से अधिक है। मार्च के अंत तक भरे जाए विश्वविद्यालयों के सभी रिक्त पद। राज्यपाल राज्यपाल रमेश बैस ने Jharkhand लोक सेवा आयोग को विश्वविद्यालय में रिक्त शैक्षणिक व गैर शैक्षणिक पदों को मार्च के अंत तक भरने के लिए आवश्यक प्रक्रिया शुरू करने के निर्देश दिए हैं। गुरुवार को आयोग के अध्यक्ष अमिताभ चौधरी को दिए गए निर्देश में उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालयों में लंबे समय से पदों के रिक्त होने का खामियाजा विद्यार्थियों को उठाना पड़ रहा है। राज्यपाल ने राजभवन मिलने पहुँचे अमिताभ चौधरी से कहा कि राज्य के विश्वविद्यालयों में परीक्षा नियंत्रक, वित्त नियंत्रक, रजिस्ट्रार आदि के पद रिक्त हैं। साथ ही प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर तथा असिस्टेंट प्रोफेसर के भी पद बड़ी संख्या में रिक्त हैं। ये सभी भी पद शीघ्र भरे जाने चाहिए। हेमंत सोरेन का आदेश, हाथियों के लिए अंडरपास का बेहतर ढंग से कराया जाए निर्माण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वन्य जीव विशेषकर हाथियों के कॉरिडोर पर विशेष ध्यान देने की जरूरत पर जोर दिया है। गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन सभागार में Jharkhand राज्य वन्य जीव बोर्ड की चौदहवीं बैठक में मुख्यमंत्री ने स्पष्ट कहा है कि कॉरिडोर से गुजरने वाली सड़कों के किनारे दीवार या लोहे के ऊंचे बैरियर नहीं लगाए जाएं। इससे हाथियों को आवागमन में परेशानी का सामना करना पड़ता है। ऐसे स्थानों पर अंडरपास का निर्माण बेहतर ढंग से कराया जाए। Ranchi के 21 बच्चों को मिलेगा पीएम केयर फॉर चिल्ड्रेन योजना का लाभ। उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में गुरुवार को बैठक हुई। इसमें बाल कल्याण समिति, संप्रेक्षण गृह, वृद्धाश्रम व पेंशन योजनाओं की समीक्षा की गई। इस वर्चुअल बैठक में सामाजिक सुरक्षा के सहायक निदेशक सह जिला समाज कल्याण पदाधिकारी शत्रुजय कुमार, डीसीपीओ व जिला के सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, सीडीपीओ के अलावा अन्य पदाधिकारी शामिल हुए। जानकारी दी गई कि Ranchi जिला में 21 बच्चों को चिन्हित किया गया है, जिनकी जांच के बाद सीडब्ल्यूसी द्वारा अनुशंसा की गई है। उन्हें पीएम केयर फॉर चिल्ड्रेन योजना का लाभ दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने ढीबरा की अवैध तस्करी रोकने के प्रस्ताव को दी मंजूरी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ढीबरा डंपस में अभ्रक खनिज की हो रही अवैध तस्करी को रोकने से संबंधित प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दे दी है। इसे अब मंत्रिमंडल की बैठक में स्वीकृति के लिए रखा जाएगा। ज्ञात हो कि राज्य में ढीबरा के निष्पादन के लिए बिहार माइका एक्ट रूल्स में कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं होने की वजह से यह प्रस्ताव तैयार किया गया है। इसमें तीन शर्तें शामिल हैं जिसका अनुपालन किया जाना है। पुलिस कर्मियों को 20 दिनों का अवकाश देने की मांग। झाविमो के पूर्व जिला अध्यक्ष दिलीप मिश्रा ने गुरुवार को वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव को खूंटी परिसदन में जन सुनवाई कार्यक्रम के दौरान एक पत्र सौंपा, जिसमें रनिया प्रखंड में एक नया बैंक खुलवाने, बक्सरपुर कर्रा पथ में रेलवे लाइन पर ओवरब्रिज बनाने की मांग की। इसके साथ ही उन्होंने अपने पत्र में कहा है कि सरकार पुलिसकर्मियों को तेरह महीने का वेतन तो देने लगी, लेकिन 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश को रद्द कर दिया गया है। दिलीप मिश्रा ने पुलिसकर्मियों को 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश देने की मांग भी मंत्री से की है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.